नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। देखिए, मैं आज बात करूंगा आपका जो भी पंडित सुंदरलाल शर्मा यूनिवर्सिटी में आप बी एड डी एड से संबंधित मैंने जो वीडियो बनाया हुआ था आठ दिन पहले, उसमें आपके बहुत सारे कमेंट आए थे, ठीक। तो हर एक का रिप्लाई अलग अलग देता तो मुझे समय लगता, आपको क्लियर भी नहीं होता, इसलिए मैं वीडियो के माध्यम से मैंने सोचा कि इस सारे डाउट को आपका मैं क्लियर कर दूं, ठीक। तो जो भी कमेंट में पूछे गए थे सारे अभी कमेंट मैं आपको दिखाऊंगा और सभी सवालों के जवाब भी दूंगा, ठीक। आपको आज जो भी डाउट होगा पंडित सुंदरलाल शर्मा यूनिवर्सिटी से डी एड बी एड करने में, वो आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। चलिए वीडियो यहीं से शुरू करते हैं। तो देखिए, ये है मेरा, ठीक ना, ये वीडियो, ठीक, इसमें ये सारे कमेंट आए हुए थे, ठीक। सबसे पहले यहाँ कमेंट आया हुआ था, बीएड मेरिट बेस पे नहीं है क्या सर, ठीक। तो मेरिट बेस पे नहीं है, जी हाँ, ये आप बिल्कुल सही कमेंट किए हैं कि बीएड जो है मेरिट बेस पे नहीं है। इसके लिए आपका जो है प्रवेश परीक्षा लिया जाएगा। क्या किया जाएगा? प्रवेश परीक्षा, जिसको एंट्रेंस एग्जाम बोला जाता है, ठीक ना, ये लिया जाएगा, जिसका सिलेबस मैंने इस वीडियो में बना दिया है, ठीक ना। इस वीडियो को आप जाकर मेरे यूट्यूब चैनल में देखेंगे तो आपका दूसरे नंबर या तीसरे नंबर का वीडियो यही बी एड डी एड का है, उसमें आपको सिलेबस भी पता चल जाएगा, ठीक ना। तो उस सिलेबस से संबंधित आपको तैयारी करना है, उसी के आधार पर आपको पढ़ना है। सिलेबस क्या है, सिलेबस के लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं अलग से सिलेबस के लिए एक वीडियो बना दूंगा कि सिलेबस इसका क्या है, किस किस टॉपिक को आपको पढ़ना है, तो आप अच्छे नंबर ला पाओगे, ठीक। पिछले साल का मैं बीएड का पेपर भी आपको करा दूंगा, यदि मुझसे प्रोवाइड होगा तो, यदि आप बोलेंगे तो कमेंट करेंगे, इस वीडियो में कमेंट कीजिएगा कि पेपर भी चाहिए तो मैं आपको सिलेबस का वीडियो अलग से बना दूंगा और पेपर भी बता दूंगा किस प्रकार से आता है, ठीक। तो ये देखिए, मेरिट बेस से सिलेक्शन नहीं है, मेरिट बेस से सिलेक्शन आपका डी एल एड का है। क्या जो भी आपका सुंदरलाल शर्मा से इस साल डी एड होगा वो आपका बारहवीं के प्रतिशत के आधार पर होगा, ठीक ना। बारहवीं में आपके जितने हाई हाई प्रतिशत है तो आपका मेरिट में आपका आराम से नाम आ जाएगा, आप डी एड सुंदरलाल शर्मा से कर सकते हैं, ठीक। तो बारहवीं के परसेंट के आधार पर डी एड होगा और बी एड आपका होगा प्रवेश परीक्षा के आधार पर। अब यहाँ उसके बाद यहाँ बोला गया था in this B Ed certificate valid in Orissa. Orissa का बी एड, ये कमेंट का मुझे मतलब ही नहीं समझ आया। इनके कहना है, इनका कहना है बी एड सर्टिफिकेट जो है उड़ीसा का वैलिड होगा कि नहीं। तो आप बी एड करना चाहते हैं और आपके पास बी एड सर्टिफिकेट है तो आपको बी एड करने की ज़रूरत क्या है। आप उड़ीसा का है, कहीं का भी है, आप आराम से आपका वैलिड होगा। वो आपका जब भी विज्ञापन निकलेगा तो विज्ञापन में मतलब शिक्षक भर्ती आपका होगा तो विज्ञापन निकलेगा, उस विज्ञापन में साफ साफ लिखा जाएगा किस किस राज्य का आपका वैलिड होगा, या छत्तीसगढ़ का ही होगा या फिर अन्य राज्यों का होगा, वो उस समय आपको पता चलेगा, ठीक। ये उससे संबंधित आपका वीडियो ही नहीं ही नहीं था, तो ये प्रश्न आपका इस वीडियो के अनुसार नहीं है, ठीक ना। हाँ, भर्ती निकलेगा तो भर्ती के ऊपर डिपेंड करता है कि बाहर के मतलब सीजी में भर्ती निकलता है तो छत्तीसगढ़ राज्य के बाहर के सर्टिफिकेट को वैलिड कर रहा है कि नहीं, वो उस समय आपका पता चल जाएगा। बाकी इसके बारे में विस्तृत जानकारी आपको चाहिए तो आप अपने कॉलेज के प्रोफेसर सर लोग से पता कर लीजिएगा कि वैलिड होता है या फिर नहीं। पिछली भर्ती का देखना पड़ेगा, उसके हिसाब से बता सकते हैं।
अगला यहाँ कमेंट आता है, एग्जाम के लिए आंसर शीट कब से मिलेगा प्लीज़ बताएँ। अब एग्जाम के लिए आंसर शीट कहाँ से मिलेगा दोस्त? एग्जाम के लिए आंसर शीट कब से मिलेगा, इसके कहने का मतलब आपका क्या है कि आपको घर बैठे पेपर देना है, यही ना आपके कहने का मतलब है। तो घर बैठे पेपर इस बार जो प्रवेश परीक्षा होगा दोस्त, बीएड का जो प्रवेश परीक्षा होगा, नहीं ना, प्रवेश परीक्षा बोले जाए तो बीएड करने के लिए आपका एडमिशन से पहले जो परीक्षा होता है उसको प्रवेश परीक्षा बोला जाता है। तो प्रवेश परीक्षा कभी भी घर में नहीं होता है, ठीक ना। तो प्रवेश परीक्षा आपको सेंटर में जाके देना होगा, तो आंसर शीट आपको नहीं मिलेगा। हाँ, जो अभी बीएड कर रहे होंगे, ठीक ना, फोर्थ सेमेस्टर में होंगे, चौथे मन नहीं, सुंदरलाल शर्मा का तो ईयरली होगा, जो अभी लास्ट ईयर में आपके होंगे सुंदरलाल शर्मा के बीएड में, उनको आंसर शीट मिलेगा। उसके लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट चेक करते रहिएगा पंडित सुंदरलाल शर्मा यूनिवर्सिटी का, या फिर आप जिस कॉलेज से कर रहे हैं उस कॉलेज में पता कीजिएगा, ठीक। तो जब आएगा आपको इन्फॉर्म कर देंगे उसमें, ठीक। तो ये आपका उससे संबंधित वीडियो नहीं था। आंसर शीट इसके लिए जो आपका इस बार प्रवेश परीक्षा है वो आपका बीएड के लिए लिया जाएगा सेंटर में जाके। आगे sir pre BEd entrance exam के प्रिपरेशन के लिए कोई यूट्यूब चैनल हो या कोई अन्य ऑप्शन हो तो प्लीज़ बताएं। जी हाँ, मैं आपको एक गाइड करना चाहता हूँ, इसमें एक बात बताना चाहता हूँ कि जो एंट्रेंस एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए आप पूछ रहे हो यूट्यूब चैनल, ठीक, तो आप सबसे पहले सिलेबस को देखिएगा। क्या देखना है आपको? सिलेबस को देखना है। सिलेबस देखने के बाद आपको, ठीक ना, सिलेबस देखने के बाद आपको खुद पता चल जाएगा कि इसके सिलेबस में क्या है। उसी सिलेबस के आधार पर आप तैयारी कीजिए। या तो आप कोई भी एक मार्केट में बहुत सारे बुक आते हैं, ठीक ना, अच्छा बुक देख के जिसमें आपका सिलेबस कवर हो, या फिर बीएड नाम से ही, बीएड प्रवेश परीक्षा के नाम से ही बुक आएंगे मार्केट में, उसी बुक को आप खरीद लीजिए, उससे तैयारी कर लीजिए। या फिर यूट्यूब चैनल से आप करना चाहते हैं तो आप यूट्यूब में सर्च मार लीजिए कि बीएड प्रवेश परीक्षा प्रिपरेशन, ठीक ना, तो उसमें आपको बहुत सारे चैनल आ जाएंगे। आपको जो जो टीचर, मतलब हर टीचर अच्छा पढ़ाते हैं, आपको जो टीचर अच्छा लगता है उससे आप पढ़ सकते हैं। प्लेलिस्ट जिस टीचर का बना हुआ हो उससे आप जाकर अच्छे से पढ़ सकते हैं। और आपको यदि एंट्रेंस एग्जाम का तैयारी करना हो मेरे द्वारा मैथ व रीजनिंग का, तो मैथ व रीजनिंग का मैं आपको अच्छे से तैयारी करा सकता हूँ, ठीक। अब आप सभी के कमेंट आएंगे, उसके हिसाब से आगे कार्य किया जाएगा, ठीक। तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं। आप बुक से तैयारी करना चाहें ऑफलाइन तो आराम से मार्केट में आप बुक खरीद सकते हैं। बीएड परीक्षा के नाम से बुक आपका आ जाएगा, मिल जाएगा आपको, वहाँ से भी आप तैयारी कर सकते हैं। बाकी सिलेबस के अकॉर्डिंग आप यूट्यूब में सर्च मार के आराम से तैयारी कर सकते हैं। आगे देखिए उसमें फीस कितना होगा सर बीएड का दो साल का, है दो साल का फीस आपका दोस्त कितना है बीएड में, वो देखना पड़ेगा मेरे को। ये चलिए एक बार मैं नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ फीस कितना है। हाँ ये देखिए, यहाँ आपको साफ साफ लिखा गया है। मैंने उस वीडियो में आपको बताया हुआ था, वीडियो को आप पहले शुरू से अंत तक ध्यान से, मैं बोलता हूँ कि वीडियो आप देख लीजिए। यदि आपने शुरू से अंत तक वीडियो देखा होता दोस्त इसमें, तो आप ये कमेंट नहीं करते, क्योंकि मैं उस वीडियो में बताया हुआ हूँ, क्योंकि पीडीएफ में बताया गया है। तो पीडीएफ में जो जो बताया गया है महत्वपूर्ण जानकारी, मैं सारे जानकारी वीडियो में बताया हूँ। आप वीडियो शुरू से अंत तक अच्छे से देख लीजिएगा, आपका डाउट ही क्लियर हो जाएगा। एक आध दो जो भी डाउट रहेगा उसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। देखिए इसमें जो है प्रथम वर्ष का पाठ्यक्रम शुल्क सत्ताईस हजार पाँच सौ, द्वितीय वर्ष का सत्ताईस हजार पाँच।
सौ। टोटल हम बात करें दो वर्ष का तो आपका सत्ताईस दूना चौवन एक पचपन हज़ार रुपये आपका इसमें फीस लगेगा बी के लिए, ठीक। सुंदरलाल शर्मा में दो साल का आपका पाठ्यक्रम शुल्क है। अब प्रवेश परीक्षा के समय फॉर्म भरेंगे तो आपको एक हज़ार रुपये काउंसलिंग शुल्क इसको बोला जाता है। एक हज़ार रुपये आपके पास लिया जाएगा। यदि आप डी का भरते हैं फिर भी बी का भरते हैं फिर भी इसको काउंसलिंग शुल्क बोला जाता है। आपका प्रवेश शुल्क नहीं है, आपका काउंसलिंग, क्योंकि काउंसलिंग बाद में आपको कराना नहीं पड़ता है, उसी समय आपको कॉलेज प्रेफरेंस भरना रहता है, ठीक ना, कि किसको पहला चाहते हो किसको दूसरा चाहते हो, उस हिसाब से आपको कॉलेज मिल जाता है प्रवेश परीक्षा से पहले ही। प्रवेश परीक्षा के बाद वो सब प्रोसेस नहीं होता, इसलिए एक हज़ार रुपये पहले लगेगा आपको प्रवेश परीक्षा के लिए फॉर्म भरते समय। चलिए आगे मैं देख लेता हूँ। हाँ ये देखिए अगला कमेंट है, सर छत्तीसगढ़ के बाहर के स्टूडेंट भर सकते हैं क्या? जी हाँ, आप बिल्कुल भर सकते हैं, छत्तीसगढ़ से बाहर से भी हैं तो, लेकिन आपको जनरल कैटेगरी में रखा जाएगा, सामान्य वर्ग में, ठीक। या फिर आप नोटिफिकेशन में अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा, कहीं दिया होगा भर सकते हैं कि नहीं, ठीक ना। लेकिन मेरे हिसाब से शायद भर सकते हैं, मैं क्लियर तो याद नहीं है मेरे को नोटिफिकेशन, ठीक, लेकिन लेकिन आपको सामान्य वर्ग में रखा जाएगा। आप रिजर्व कैटेगरी से हैं फिर भी आपको रिजर्व कैटेगरी का वो मान्यता नहीं दिया जाएगा, ठीक, यदि आप बाहर से हैं तो फॉर्म भरते हैं तो। आगे आपका बोला गया है एक ईयर वाला सिस्टम लागू नहीं होगा क्या सर इस साल, प्लीज़ रिप्लाई मी सर, ठीक। तो एक ईयर वाला सिस्टम आपका लागू होगा कि नहीं, इससे संबंधित अभी तक कोई भी जानकारी नहीं है मेरे दोस्त, मैं डायरेक्ट आपको बताता हूँ, कोई भी झूठी दिलासा देने का कोई मतलब नहीं है। एक साल का आपका बीएड होगा कि नहीं, इससे संबंधित कोई भी अभी तक आपका जो है आदेश नहीं आया हुआ है, ठीक ना। तो इस साल होगा, ये आपका मुश्किल ही लग रहा है कि एक साल वाला होगा। कहीं कहीं आपका नई शिक्षा नीति लागू हो रहा है, हर जगह पूरी शिक्षा नीति लागू नहीं हो पाई है, इस वजह से आपका जो है इस साल का बीएड आपका एक वर्ष का होगा, ये आपका पूरी तरह से हम मुमकिन नहीं बता सकते। वो आपका अभी फॉर्म भरने के बाद आपका प्रवेश जब होगा उस समय आपको क्लियर कर दिया जाएगा, लेकिन अभी तक आप मान के चलिए कि आपका जो है बीएड वो दो साल का ही होगा, ठीक। तो आपका बीएड अभी तक दो साल का ही है। आगे बात करें हम तो अगला है आपका सुंदरलाल शर्मा यूनिवर्सिटी में रेगुलर जाना होता है या प्राइवेट होता है, प्लीज़ बताएं, ठीक। तो सुंदरलाल शर्मा यूनिवर्सिटी ही प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, तो उसमें रेगुलर आप क्यों जाओगे, ठीक। उसमें आपको एक बार एडमिशन फॉर्म भरना है, एडमिशन फॉर्म भरने के बाद आपको एग्जाम फॉर्म भरना है, एग्जाम फॉर्म भरने के बाद आपको एग्जाम देना है, ठीक। बाकी आपको कॉलेज नहीं जाना है। हाँ, असाइनमेंट वगैरह जो बनाना पड़ता है, प्रोजेक्ट वगैरह, उसके लिए आपको जाना पड़ेगा। बाकी आपको रेगुलर क्लास नहीं जाना है, क्योंकि यूनिवर्सिटी ही आपका प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, ठीक। प्राइवेट स्टूडेंट को ही सुंदरलाल शर्मा कराता है, तो इसमें कोई भी रेगुलर जाना नहीं होता है। सुंदरलाल शर्मा गवर्नमेंट कॉलेज है कि नहीं सर, इसका मैंने रिप्लाई भी दिया था, लेकिन आपको देखिए इसमें जो है प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, तो प्राइवेट यूनिवर्सिटी का गवर्नमेंट कॉलेज थोड़ी होगा, तो इसका आपका गवर्नमेंट कॉलेज नहीं है। अगला बात करें, अगला आपका है कि सीजी फॉरेस्ट गार्ड का एडमिट कार्ड कब आएगा, है ना, सीजी फॉरेस्ट गार्ड का एडमिट कार्ड कब आएगा। तो देखिए फॉरेस्ट गार्ड भर्ती से संबंधित ये आपका कमेंट है। तो फॉरेस्ट गार्ड का मैं आपको बता देता हूँ दोस्त, आने वाला तो आपका जून में था, जैसा कि आपको जानकारी मुझे मिला था कि जून में इसका एडमिट कार्ड आ रहा है करके, लेकिन अभी आपका लास्ट जून तक आ सकता है, क्योंकि एसआई भर्ती के लिए आपको पता होगा कि जो जो सब इंस्पेक्टर सीजीएसआई में फॉर्म भरे होंगे उनका फिजिकल डेट आ चुका है, जून में ही है आपका उनका फिजिकल। तो कब तक है मैं देखा नहीं हूँ, देखने के बाद पता चल गया कि अंतिम फिजिकल कब तक है उनका। तो उनकी अंतिम फिजिकल के बाद आपका एडमिट कार्ड जो है फॉरेस्ट गार्ड का आ सकता है, तो आपका लास्ट जून में आ सकता है, आप ये मानकर चलिए। और आएगा ही कंफर्म मैं नहीं बता सकता क्योंकि मैं कोई आयोग वाला नहीं हूँ, ठीक ना, फॉरेस्ट गार्ड वन विभाग का नहीं हूँ, ठीक। कोई भी आपको बताता है हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ तो आपको पूरी तरह से बेवकूफ़ बनाता है, ठीक। वो केवल एक औचित्य के हिसाब से बताता है कि संभावना दर व्यक्त किया जाता है कि हाँ इस दिन तक आएगा, तो आपका आ सकता है, ठीक ना, जून के लास्ट तक, इसको आप ध्यान रखिएगा। आगे देखिए मैं बात करता हूँ पाँच साल प्राइवेट स्कूल में पढ़ाई, वहाँ पढ़ाई वाला चलेगा सर रिप्लाई, ठीक ना। तो देखिए पाँच साल प्राइवेट स्कूल में क्या दो वर्ष के लिए आपके पास अनुभव है तो आप डीएड में एडमिशन करा सकते हैं सुंदरलाल शर्मा का। दो वर्ष तक का आपका यदि अनुभव है, अनुभव प्रमाण पत्र आपके पास है दो वर्ष तक का, तो आप सुंदरलाल शर्मा में डीएड कर सकते हैं। लेकिन बीएड पूजा करना है का तो करो ना, मैं बोलूँगा तो डिस्टर्ब होगा। हाँ तो देखिए इसमें पाँच साल का प्राइवेट आप बोले हैं ना, दो साल का यदि आपके पास है रेगुलर पढ़ाने का आपका अनुभव प्रमाण पत्र तो आप डीएड कर सकते हैं, लेकिन बीएड आप नहीं कर सकते। बीएड के लिए क्या होना चाहिए, आप योग्यता को अच्छे से समझ लीजिए। बीएड के लिए आपके पास स्नातक होना चाहिए, स्नातक के साथ साथ आपका जो है कोई भी, या तो आप रेगुलर टीचर हो, ठीक ना, रेगुलर टीचर हो, या फिर आपके पास शिक्षा संबंधित सर्टिफिकेट होना चाहिए, शिक्षण का प्रमाण पत्र जैसे डीएड वगैरह होना चाहिए, ठीक है। डीएड यदि आप किए हैं तो आप बीएड कर सकते हैं। इस प्रकार से कोई भी आपके पास शिक्षा संबंधित सर्टिफिकेट होना चाहिए, अनुभव कोई जरूरी नहीं है बीएड में, ठीक। आगे एग्जाम नहीं होगा क्या सर, तो देखिए डीएड का एग्जाम नहीं होगा, डीएड का जो है उसका एग्जाम नहीं होगा सुंदरलाल शर्मा में, बीएड का प्रवेश परीक्षा होगा, डीएड का बारहवीं के आधार पर आपका चयन किया जाएगा। बाकी ये अब कमेंट आपका लास्ट होने वाला है, मैं जल्दी ख़त्म कर देता हूँ क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो जा रहा है, ठीक ना, आप भी देख रहे होंगे। सर तो बीएड में जैसे मेरे पास किसी स्कूल का एक्सपीरियंस नहीं तो कोई भी स्कूल से बनवा सकते हैं ना और वहाँ दिखा सकते हैं, प्लीज़ बताएँ। अब यहाँ इस बात ध्यान, आपके कहने का मतलब मैं समझिए आप बोल रहे हैं फर्जी बनवाने का, ठीक। तो यहाँ देखिए मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ, बीएड के लिए आपको जो है बीएड में आपका कोई भी अनुभव नहीं चलेगा, तो आप बीएड के लिए क्या फर्जी बनवाओगे ये बताओ मेरे को। डीएड आप करना चाहो, ठीक ना, डीएड यदि आप करना चाहो तो हाँ आप जो है प्राइवेट स्कूल से दो वर्ष का अनुभव प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं, लेकिन वो जब अभी आप एप्लीकेशन फॉर्म भरें, एडमिशन आप एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे, ठीक ना, ऑनलाइन आवेदन, उसी समय आपको स्कूल का नाम पूछ लिया जाएगा, उसी समय स्कूल का नाम आपको देना होगा। तो दो वर्ष का अनुभव आप डीएड के लिए वहाँ बनवा सकते हैं, बीएड के लिए कोई भी अनुभव की आवश्यकता नहीं है, तो स्कूल से बनवा कर आप दिखाओगे फिर भी आपका बीएड में एडमिशन नहीं होगा, केवल डीएड आप कर सकते हैं अनुभव से।
आगे सर क्या अनुभव प्रमाण पत्र से नहीं होगा प्रवेश बीएड में? नहीं। जी हाँ दोस्त, बीएड में आपका जो है प्रवेश नहीं होगा अनुभव प्रमाण पत्र से। उसके लिए आपके पास या तो डीएड होना चाहिए, स्नातक होना चाहिए, साथ में डीएड होना चाहिए, या फिर रेगुलर टीचर होना चाहिए, या फिर कोई भी आपके पास शिक्षा संबंधी प्रमाण पत्र होना चाहिए, ठीक। अनुभव इसमें, अनुभव से बीएड नहीं होगा। सर सीधे बीएड नहीं हो सकता क्या, उसके लिए डीएड भी करना जरूरी है क्या? हाँ, सुंदरलाल शर्मा से यदि आप कर रहे हैं तो आप डीएड किए हैं तभी आप बीएड कर सकते हैं, क्योंकि डीएड किए हैं तो आप रेगुलर टीचर नहीं हैं फिर भी आप बीएड कर सकते हैं, या फिर आपके पास शिक्षा संबंधी कोई भी सर्टिफिकेट होना चाहिए। आगे यहाँ बोला गया है एसआई का प्री एग्जाम किस मंथ तक पॉसिबल है। अभी आपका एडमिट कार्ड आ चुका है दोस्त, आपका जो है फिजिकल शारीरिक नापजोक के लिए, ठीक ना, उसको आप शारीरिक नापजोक दीजिए, क्योंकि जल्द से जल्द अब आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। जैसे ही फिजिकल समाप्त होगा आपका एक महीने की मतलब शारीरिक जो है नापजोक समाप्त होगा, उसके एक महीने की के अंदर, एक महीने के अंदर आपको नोटिस मिल जाएगा कि आपका एग्जाम होगा करके, ठीक। तो आप इसको तैयारी में लग जाइए, क्योंकि समय अब आपके पास बिल्कुल नहीं बचेगा, बचा है, ठीक ना, एसआई के तैयारी करने का। तो आप आराम से तैयारी तक लग जाइए यदि आप भरे हैं फॉर्म तो। आपका जो है फिजिकल के एक महीने बाद होगा। बीएड एवं एमएससी दोनों साथ में कर सकते हैं क्या? बीएड एवं एमएससी यदि आप सुंदरलाल शर्मा से बीएड कर रहे हैं तो आप कर सकते हैं बीएड और एमएससी साथ में, लेकिन एक कोर्स आपका रेगुलर, एक कोर्स प्राइवेट है, तब आप कर सकते हैं। दोनों कोर्स यदि आपका रेगुलर है, दोनों कोर्स यदि आप रेगुलर करना चाहें तो दोनों कोर्स रेगुलर नहीं कर सकते हैं, रेगुलर दोनों कोर्स कर सकते हैं नई शिक्षा नीति में। अब नई शिक्षा नीति अभी तक लागू नहीं हुआ है पूरी तरह से, उसको आप अपने कॉलेज के प्रोफेसर से बात कर लीजिएगा, ठीक, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। प्राइवेट आप कर सकते हैं, प्राइवेट करना चाहें तो आप आराम से कर सकते हैं। तो यही सारे आपके कमेंट थे। हाँ देखिए, ठीक ना, सारे कमेंट, जो कि वीडियो तो लंबा हो गया, ठीक ना, मैं सोचा नहीं था इतना लंबा होगा, लेकिन बताने में क्लियर करने में वीडियो लंबा हो गया, ठीक। तो आशा करता हूँ आप सभी के डाउट क्लियर हो गए होंगे। आपके डाउट क्लियर हुए या नहीं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, और जो भी डाउट हो आप कमेंट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि सारा वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। अच्छी लगी होगी तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए हैं आप सब्सक्राइब कर सकते हैं यदि किसी प्रकार का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।